Welcome back humans CSS के tutorial में आज हम display property के अंदर flex value रखने पर क्या होता है वो देखने वाले हैं। तो let's start our video. तो ह्यूमंस हम हमारी वी एस कोड की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले तो एक डिव टैग डिफाइन किया है, उसके बाद एक पैराग्राफ टैग और उसके बाद फिर से एक डिव टैग, और इन तीनों को हमने एक और डिव टैग के अंदर रख दिया है जिसको हमने क्लास मेन दिया हुआ है। फिर यहाँ पर हमने थोड़ी स्टाइल भी प्रोवाइड की है। अब हम सबसे पहले आज जो हम देखने वाले हैं डिस्प्ले के अंदर Flex की वैल्यू। तो, तो डेफिनेशन ये है, flex the display an element as a block level flex container. तो हमारा जो भी कोड होगा वो जैसे ही हम डिस्प्ले को वैल्यू एज अ Flex देंगे वो ब्लॉक लेवल Flex कंटेनर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लाइव देखते हैं कि क्या होता है। उससे पहले हम हमारा आउटपुट देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो पहला डिव है, उसके बाद पैराग्राफ, उसके बाद फिर से डिव, और इन तीनों को हमने एक और डिव के अंदर रखा है। अब हम यहाँ पर display property को Flex value देते हैं तो क्या होता है। तो आप देख सकते हैं जैसे ही हम हमारे मेन क्लास को display property के अंदर Flex की वैल्यू देंगे तो उसके अंदर के जो भी एलिमेंट्स है वो ब्लॉक लेवल Flex कंटेनर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये तीनों एक अलग-अलग ब्लॉक के साथ-साथ स्मॉल कंटेनर के अंदर कन्वर्ट होके एडजस्ट हो चुके हैं। अब यहाँ पर Flex के अंदर हमने जैसे बात की कि ये ब्लॉक लेवल कंटेनर के अंदर एडजस्ट हो जाएंगे, बट अगर हमें इनलाइन के अंदर करना हो तो, तो हमें सिर्फ यहाँ पर इनलाइन Flex करना है। तो क्या होगा कि जो भी एलिमेंट है वो as an inline level flex container में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम जो ये इनलाइन Flex दे रहे हैं वो मेन क्लास को दे रहे हैं, यानी कि ये जो मेन क्लास है वो इनलाइन लेवल कंटेनर हो जाएगा। तो सेव करके आउटपुट देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरा मेन क्लास जो था वो एक इनलाइन लेवल कंटेनर बन चुका है और उसके अंदर मेरे ब्लॉक लेवल Flex कंटेनर है। तो ह्यूमंस आज के वीडियो के अंदर हमने डिस्प्ले के अंदर Flex और इनलाइन Flex ऐसे दो वैल्यू डालकर क्या डिफरेंट मिलता है वो देखा। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.